फ्रेंड्स, मैं हूँ सुषमा और अलगाव का अगला जो टॉपिक है वो मैं लेकर आई हूँ और भी थिंकर्स ने अलगाव की जो अवधारणा दी है उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो मैक्स वेबर ने अलगाव सिद्धांत की बात की कि अलगाव जो है वो नौकरशाही व्यवस्था के कारण आता है, यानी नौकरशाही व्यवस्था में कोई रुचि नहीं होती व्यक्ति के कार्य करने की। हम नौकरी करने जाते हैं तो कोई रुचि नहीं होती, एक ही कार्य को बार बार वो कर, करते हैं। उनकी उनका कोई पर्सनल ऐसा नहीं होता कि ज़्यादा कार्य करेंगे तो उनको ज़्यादा प्रॉफिट प्रॉफिट मिलेगा, कम का कार्य करेंगे तो कम मिलेगा। तो उन, उनकी जो सैलरी है वो फिक्स है, तो कार्य में उनकी रुचि नहीं रह जाती, ठीक है। और इसके अलावा अव्यक्तिकता पाई जाती है, लोग एक दूसरे को नहीं जानते, नौकरशाही में काफ़ी दूरियाँ पाई जाती हैं। यही कारण है कि अलगाव, व्यक्ति जो है धीरे धीरे मानसिक रूप से अलगावित होता चला जाता है और बिल्कुल अरुचि से किसी तरह से व्यवस्था पूर्वक जाकर अपने कार्यों को करता है। कार्यों में कोई उत्साह, कोई रुचि नहीं रह जाती। यही बात मैक्स वेबर ने अलगाव के अंतर्गत बोली है। तो ये क्वेश्चन याद रखिएगा, ये थियरी कि अलगाव जो है नौकरशाही के कारण आती है, नौकरशाही में अव्यक्तिकता पाई जाती है, अव्यक्तिकता के कारण अरुचि उत्पन्न होती है और अरुचि ही अलगाव का कारण है, ऐसा मैक्स वेबर ने बोला है, ठीक है। उनका अलगाव सिद्धांत देखिए क्या है, ये बहुत ही कम किताबों में मिलता है, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए, मर्टन ने संदर्भ समूह के अंतर्गत अलगाव की बात कही, यानी कि जब हम किसी संदर्भ की तरह बनना चाहते हैं, किसी व्यक्ति की तरफ किसी को अपना आदर्श मान लेते हैं और उसकी तरह हम बनना चाहते हैं, तो हमें कुछ त्याग करने पड़ते हैं, कुछ हमको ऐसा कार्य करना पड़ता है जो काफ़ी कष्टमय होता है और उस चीज़ को प्रा, प्राप्त करना होता है। मान लीजिए कि हम कोई खिलाड़ी बनना चाहते हैं तो हम ऐसे ही तो नहीं बन जाएंगे, हमको बारह बारह घंटे वर्कआउट करना पड़ेगा, जिम जाना होगा, बहुत ज़्यादा परिश्रम, शारीरिक परिश्रम से अपनी बॉडी को बनाना पड़ेगा। उसके बाद ही हम बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, रात रात भर प्रैक्टिस करेंगे, तभी हम उस खिलाड़ी की तरह कार्य कर पाएंगे, ठीक है। तो यही अलगाव की अवधारणा उन्होंने बोली है कि अलगाव जो है, जब हम किसी संदर्भ की तरफ बनना चाहते हैं तो हम अन्य समूह से कट जाते हैं, अपने स्वयं के समूह से कट जाते हैं। उस समूह की तरफ बनने के लिए जो जो हमारा आदर्श है उसकी तरफ बनने के लिए हम बिल्कुल एकांत में रहकर अपने आप को बनाते हैं, परिश्रम करते हैं बहुत ज़्यादा। इसी के अंतर्गत उन्होंने अलगाव की बात कही। जैसे आईएएस बनना है, यहाँ पर देखिए आईएएस बनना है तो हम अपने पसंद के कार्यों को छोड़कर पढ़ाई करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। मान लीजिए मेरी आज फिल्म देखने की इच्छा हो रही है, कहीं मुझे घूमने का मन हो रहा है, लेकिन मुझे पढ़ना बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, लोगों से दूरियां बना ली, अपने समुदाय के लोगों से मैं नहीं मिलती और इस तरह से अपने जो सदस्यता समूह है हमारा उससे मैं दूरी बना लेती हूँ और शांति से चुपचाप एकांत होकर एक जगह हम लोग पढ़ाई करते हैं। तो क्या होता है, आईएएस बनने के लिए इसी तरह से और भी चीज़ें हैं, खिलाड़ी है या फिर कोई और भी चीज़ आपको बननी है तो उसके अंतर्गत हमको बहुत ज़्यादा परिश्रम करना पड़ता है। हम अपने आप को बिल्कुल रिजर्व कर लेते हैं, एकाकी बन जाते हैं, दूसरों से नहीं मिलते। तो इसी के अंतर्गत अलगाव की, बा, की बात की है मर्टन ने, ठीक है।
राइट mills ने अलगाव का जो सिद्धांत दिया है, उनका अलगाव सिद्धांत उन्होंने बोला है कि जो बाबू वर्ग होता है, जो मध्यम वर्ग होता है, उसके अंतर्गत उन्होंने अलगाव की बात की, क्योंकि ये लोग होते हैं जो दूसरों के व्यक्तित्व में प्रवेश करके कार्य करना पड़ता है, इसलिए ये अलगावित हो जाते हैं। तो यही बात उन्होंने बोली कि उनको अपनी इच्छा से कार्य नहीं करना पड़ता है कि आज मेरा ये कार्य करने का, इसको हम क्रिएटिव ढंग से कैसे कर सकते हैं, इसका कोई स्थान नहीं होता। वो जैसा कि उनको सौंपा गया है, जैसी व्यवस्था के अंतर्गत औपचारिक रूप से कार्य को करना है, उनको वैसे ही कार्य करना है, कोई क्रिएटिविटी उसमें नहीं लानी है। यही कारण है कि वो अलगावित हो जाते हैं। फिर देखिए एरिक फ्रॉम का अलगाव सिद्धांत क्या है। एरिक फ्रॉम का मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी समाज या संगठन से संचालित होता है और अत्यधिक नियंत्रण उसमें अलगाव उत्पन्न करती है। एरिक फ्रॉम ने माना है कि व्यक्ति जो होता है वो किसी न किसी समाज से जुड़ा होगा, संगठन से जुड़ा होगा, क्योंकि वो जानवर नहीं है ना, वो इंसान है। जानवर होगा तभी वो कोई संगठन से नहीं जुड़ेगा, खुले ऐसे ही जंगल की, जंगल के कानून के अंतर्गत वो संचालित होगा, ऐसा नहीं है। संगठन से जुड़ा है, सभ्यता से जुड़ा है वो, ठीक है। तो क्या होता है, लोगों पर ज़्यादा से ज़्यादा नियंत्रण होता है। तो यही बात एरिक फ्रॉम ने बोली कि जितना ज़्यादा नियंत्रण होता है उतना ज़्यादा अलगाव उत्पन्न होता है। और संस्कृति और सभ्यता का इतना ज़्यादा नियंत्रण होता है, मान लीजिए कहीं पे बहुत ही अच्छा सॉन्ग बज रहा है और वहाँ पे डांस करने का मन कर रहा है मेरा, लेकिन सभ्यता ऐसा करने से रोकती है, ठीक है, लोग आप पे हंसेंगे, तो ये चीज़ ना नियंत्रण, आपके ऊपर नियंत्रण लग गया। तो यही छोटी छोटी चीज़ें हैं कि लोगों में अलगाव और तनाव उत्पन्न करती है। यही बात एरिक फ्रॉम ने बोली कि संस्कृति और सभ्यता ने लोगों को इतना ज़्यादा नियंत्रण में रखा है कि अलगाव होता है। लोग बारह से पंद्रह घंटे अपने लैपटॉप से ही कार्य करते रहते हैं, उनको और भी चीज़ों से उनका जो जो रुचि है उनकी वो धीरे धीरे ख़त्म होती चली जाती है और अलगाव जो है ज़्यादा बढ़ने लगता है। रॉबर्ट ब्लाऊनर का अलगाव सिद्धांत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्लाऊनर ने अलगाव का, अलगाव के हद की चर्चा करते हुए बताया कि विभिन्न इकाइयों में कार्यरत श्रमिकों में अलगाव की मात्रा जो है भिन्न भिन्न होती है। देखिए ब्लाऊनर ने बोला कि ऐसा नहीं कि मशीनीकृत कोई भी उत्पादन हो रहा है तो सबके, सब श्रमिकों में अलगाव होगा, सभी लोगों में अलगाव होगा, ऐसा नहीं है। क्षेत्र में अलग अलग अलगाव होता है, यानी कि जैसा क्षेत्र होगा, जैसा वहाँ पे कार्य होगा, उसी के आधार पर अलगाव होगा। जैसे मान लीजिए अत्यधिक यांत्रिक उद्योगों में क्या होगा, अलगाव बहुत ज़्यादा होगा। मान लीजिए बहुत ज़्यादा मशीनीकृत उत्पादन जहाँ पे हो रहा है वहाँ पे अलगाव होगा। फिर क्या होगा, केमिकल प्रोसेसिंग प्लांट में अलगाव उससे कम होगा। यानी कि आपने देखा होगा कि जो जहाँ पे केमिकल प्रोसेसिंग होती है, केमिकल्स बनाए जाते हैं, वैज्ञानिक लोग होते हैं, वहाँ पे कभी कोई अलगावित नहीं होता। ऐसा नहीं कोई मानसिक रूप से विक्षिप्त हो जाए। उनको अपने कार्यों में इतना ज़्यादा तल्लीनता और इतना ज़्यादा रुचि उत्पन्न हो जाती है कि उनको अलगाव नहीं, उसमें इंजॉयमेंट आने लगती है।
तो यही बात बोली है कि केमिकल प्रोसेसिंग प्लांट में उससे कम होता है और कुटीर उद्योगों में सबसे कम अलगाव होता है। कुटीर उद्योगों में आपने देखा होगा कि जो हस्तनिर्मित उद्योग होते हैं, हाथ से चीज़ें बनाते हैं और उसको बेचते हैं तो उनके अंदर अलगाव नहीं पाया जाता। वो एक दूसरे से हँसते बोलते अपने इंजॉयमेंट के साथ कार्य को करते रहते हैं। तो यही बात बोली है ब्लाऊनर ने, उनका अलगाव सिद्धांत यही है। तो इतने ही अलगाव सिद्धांत इसमें हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मे, मेरे चैनल को यदि आपको मेरे सारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो। Okay, bye.